नमस्ते छात्रों, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में सातवाहन वंश की सामाजिक दशा एवं सातवाहन साम्राज्य का विनाश कैसे हुआ, इन दो टॉपिक के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो यहाँ पर मैं ये वीडियो दिखाने से पहले आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि सातवाहन वंश का जो आर्थिक, सातवाहनों की जो आर्थिक दशा थी, धार्मिक दशा थी तथा उनका जो स्थापत्य कला था, इन सब के बारे में हमने पहले प्राप्त जानकारी प्राप्त कर ली है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और सातवाहन वंश की जो प्लेलिस्ट है उसमें ये वीडियोस देखिएगा, आपको जानकारी प्राप्त वहाँ से होगी। तो देखिएगा, पढ़ते हैं हम सातवाहन वंश की सामाजिक दशा। सातवाहन युगीन सामाजिक वर्णाश्रम धर्म पर आधारित था। ठीक है, सातवाहन युगीन जो समाज है वह वर्णाश्रम धर्म पर आधारित था। परंपरागत चारों वर्णों, चार वर्ण कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। इसमें ब्राह्मणों का स्थान सर्वोपरि था। सातवाहन नरेश स्वयं ब्राह्मण थे। नासिक प्रशस्ति में गौतमीपुत्र को अद्वितीय ब्राह्मण कहा गया है। ठीक है ना, तो जो नासिक प्रशस्ति है उसमें गौतमीपुत्र सातकर्णी को अद्वितीय ब्राह्मण कहा गया है, जिसने समाज में वर्णाश्रम धर्म को प्रतिष्ठित करने तथा वर्ण संकरता को रोकने का प्रयास किया था। इस समय अनेक नई नई जातियां व्यवसायों के आधार पर संगठित होने लगी थी। इस काल के समाज की प्रमुख विशेषता शकों तथा यवनों का भारतीयकरण है। ठीक है, तो जो सातवाहन काल है ये मौर्योत्तर काल का ही एक टॉपिक है। तो क्या है कि इस काल में जो समाज की प्रमुख विशेषता क्या थी कि जो शक और यवन थे उनका अब भारतीयकरण होना प्रारंभ हो गया था। शक और यवन है ये बाहर से आए हुए थे, लेकिन अब ये बाहर भारत के ही बनकर रहने लगे थे। अनेक शकों के नाम भारतीयकृत मिलते हैं, जैसे धर्मदेव, ऋषभदत्त, अग्निवर्मन आदि। हिंदुओं के समान ही वे तीर्थ यात्रा पर जाते थे, यज्ञों का अनुष्ठान करते थे तथा ब्राह्मणों को दान दक्षिणा देते थे। यद्यपि सातवाहन नरेशों ने वर्ण संकरता को रोकने का प्रयास किया था, फिर भी व्यवहार में अंतर्जातीय विवाह होते थे। सातकर्णी प्रथम ने अंगकुल की महाठी, महाठी कौन होते हैं? क्षत्रिय, तो महाठी की पुत्री नागनिका से तथा पुलुमावी ने रुद्रदामन् की पुत्री से विवाह किया था। इससे पता चलता है कि वे संपत्ति की भी स्वामिनी होती थी। मूर्तियों में हम उन्हें अपने पतियों के साथ बौद्ध प्रतीकों की पूजा करते हुए, सभाओं में भाग लेते हुए तथा अतिथियों का सत्कार करते हुए पाते हैं। उनके सार्वजनिक जीवन को देखते हुए ऐसा स्पष्ट है कि वे पर्याप्त शिक्षित होती थी तथा पर्दा प्रथा से अपरिचित थी। तो इससे यहाँ पर हम अनुमान लगा सकते हैं कि भाई सातवाहन काल में पर्दा प्रथा नहीं थी, ठीक है। समाज में स्त्रियों की दशा अच्छी थी, कभी-कभी वे शासन के कार्यों में भी भाग लेती थी। नागनिका ने अपने पति की मृत्यु के बाद शासन का संचालन किया था। बलश्री ने अपने गौतम, अपने पुत्र गौतमीपुत्र के साथ मिलकर शासन किया था। सातवाहन राजाओं के नाम का मातृ प्रधान होना स्त्रियों की सम्मानपूर्ण सम्मानपूर्ण सामाजिक स्थिति का सूचक माना जा सकता है। इस समय के अभिलेखों में स्त्रियों द्वारा प्रभूत दान दिए जाने का उल्लेख भी हुआ है। तो इन सभी बातों से हम अनुमान लगा सकते हैं कि सातवाहन काल में स्त्रियों की जो स्थिति है वो बहुत अच्छी थी। सातवाहन साम्राज्य का विनाश कैसे हुआ, ठीक है, तो देखिएगा, यज्ञश्री की मृत्यु के बाद सातवाहन साम्राज्य के विघटन की प्रक्रिया आरंभ हुई। यह अनेक छोटे-छोटे राज्यों में विभाजित हो गया। पुराणों में यज्ञश्री के बाद शासन करने वाले विजय, चंद्रश्री तथा पुल्लोमा पुल्लोमा के नाम मिलते हैं, परंतु उनमें से कोई इतना योग्य नहीं था कि वह विघटन की शक्तियों को रोक सके। दक्षिण पश्चिम में सातवाहनों के बाद आभीर, आंध्र प्रदेश में इक्ष्वाकु तथा कुंतल में चुट्टू सातकर्णी वंशों ने अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित कर ली थी, ठीक है ना। कि भाई सातवाहनों के बाद कौन-कौन से वंश आए थे, जिनमें था एक तो था जो इम्पोर्टेंट वंश थे वो आभीर है, इक्ष्वाकु है, चुट्टू सातकर्णी है, ठीक है। अब देखिएगा जो ये शक्तियां हैं इनका विवरण इस प्रकार से है। सबसे पहले मैं बताऊंगी आपको आभीरों के बारे में। तो आभीर इस वंश का संस्थापक ईश्वर सेन था। इसने 248 से उनचास ईस्वी के लगभग कलचुरी चेदी संवत की स्थापना की थी। तो कलचुरी चेदी वंश की स्थापना दो सौ अड़तालीस उनचास ईस्वी में की गई। किसके द्वारा? आभीर वंश के संस्थापक ईश्वर सेन द्वारा। इसके पिता का नाम शिवदत्त मिलता है। नासिक में उसके शासनकाल के नौवें वर्ष का एक लेख प्राप्त हुआ है। यह इस बात का सूचक है कि नासिक क्षेत्र के ऊपर उसका अधिकार था। अपरांत तथा लाट प्रदेश पर भी उसका प्रभाव था, क्योंकि यहाँ कलचुरी चेदी संवत पर प्रचलन मिलता है। आभीरों का शासन चौथी शताब्दी तक चलता रहा। अगला वंश आता है इक्ष्वाकु। यह इस वंश के लोग कृष्णा गुंटूर क्षेत्र में शासन करते थे। पुराणों में उन्हें श्री पर्वतीय अर्थात श्री पर्वत का शासक तथा आंध्र भृत्य अर्थात आंध्रों का नौकर कहा गया है। पहले वे सातवाहनों के सामंत थे, किंतु उनके पतन के बाद उन्होंने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। इस वंश का संस्थापक श्री शांतमूल था।
अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित करने के उपलक्ष्य में उसने अश्वमेध यज्ञ किया था। वह वैदिक धर्म का अनुयायी था और वैदिक धर्म के बारे में हम आपको पहले पढ़ा चुके हैं, वहाँ पे देखिएगा आप। उसका पुत्र तथा उत्तराधिकारी माठरी पुत्र वीर पुरुष दत्त हुआ। उसने 20 वर्ष तक राज्य किया था। अमरावती तथा नागार्जुनी कोंड से उसके लेख मिलते हैं। तो अमरावती और जो नागार्जुनी कोंड जो स्तूप है, इनके बारे में भी हम आपको पढ़ाएंगे आगे के वीडियोज में, देखिएगा इनकी डिटेल। इनमें बौद्ध संस्थाओं को दिए जाने वाले दान का विवरण मिलता है। वीर पुरुष दत्त का पुत्र तथा उत्तराधिकारी शांत मूल द्वितीय हुआ, जिसने लगभग 11 वर्षों तक राज्य किया। उसके बाद इक्ष्वाकु वंश की स्वतंत्र सत्ता का क्रमशः लोप हुआ। इस वंश के राजाओं ने आंध्र की निचली कृष्णा घाटी में तृतीय शताब्दी के अंत तक शासन किया। तत्पश्चात उनका राज्य कांची के पल्लवों के अधिकार में चला गया। इक्ष्वाकु वंश के लोग बौद्ध मत के पोषक थे। ठीक है, तो इक्ष्वा इक्ष्वाकु वंश के लोग हैं वो किस मत के पोषक थे? बौद्ध मत के। चुटू सातकर्णी वंश महाराष्ट्र तथा कुंतल प्रदेश के ऊपर तीसरी शताब्दी में चुटू सातकर्णी वंश का शासन स्थापित हुआ। उसने उसके शासन का अंत कदम्बों द्वारा किया गया। ठीक है, तो ये हमारा छोटा सा एक वीडियो था, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। बने रहें YouTube channel India old days से।